हेलो बच्चों आप सभी का स्वागत हैं मेरे साथ मेरे चैनल पे दा सिग्रेट टीचर्स पे और बच्चों आज हम लोग अपनी NCRT पढ़ने वाले हैं जो NCRT है क्लास 10 की उसकों लोग पढ़ेंगे और उसमें especially जो math subject है वो मैं आप लोग को पढ़ाऊंगा math में बहुत सारे बच्चों को दिक्कत आ रही है क्योंकि math क्या होती है कि जब तक भी teacher पूरी तरीके से उस question को न समझाए या फिर उसका base न समझाए तब तक कि math समझ में भी नहीं आती है और whatsapp पर पढ़ना या फिर other essay पढ़ लेना वो बिल्कुल भी आप लोग को समझ में नहीं आगा तो बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होती थी especially maths को ले करके तो maths में especially मैंने ये classes बनाने के लिए सोचा है ठीक है तो जो मेरी class रहेगी वो NCIT की book मैं कराऊंगा NCIT की book कराऊंगा class 10th की book होगी वो ठीक है और subject होगा math subject कौन सा होगा math subject होगा ठीक है हिंदी और English द ठीक है मैं समझाओंगा Hindi में समझाओंगा जो terms होगे मैं Hindi और English दोनों में लिख दूँँगा ताकि दोनों जो medium बच्चे है मतला मेरी जो रहेगी Hindi और English ठीक है English दोनों medium में रहेगी आप लोग समझ आराम से सकते हैं ठीक है और कोई दिक्कत नहीं होगी आप लोगो मैं प पंद्रवा टॉपिक मैं भूल गया था यह है आपका probability ठीक है तो यह आपके पूरे के पूरे पंद्रा जो टॉपिक है वो सारे के सारे कवर होंगे यहाँ पर कुछ बच्चों का यह कहना है कि सर मेरा जो कोर्स है वो 70% हो गया है मलब 30% जो है वो कोर्स रिडियूस हो गया तो अगर आप लोग 30% जो इक्षा है अगर आप लोग पढ़ना चाहते है तो पढ़ियेगा मैं उसको भी पढ़ा दोंगा और जो हम लोग पूरा कॉरस NCI-A-D का कोर्स कवर करूंगा ठीक है तो यहाँ पे हम लोग पूरा NCI-A-D का कोर्स कवर करेंगे एक बार हम लोग द linear equation in a variable, ठीक है, linear equation में soft करना बताऊंगा आप लोगो, quadratic equation होती है, ठीक है, x square plus ax plus b, इस form में होती है, ठीक है, तो इसको भी मैं पूरी तरस करना बताऊंगा, और बहुत ही मजे से करेंगे, ठीक है, ठीक है, आप लोगों कोई भी बड़र मैसूस नहीं होगी, arithmetic, progression, यह जितने भी आपके सब्चिप्टर है, 15 के 15, मैं near about एक मन्त, एक मन्त में, एक महिने में इसको मैं पूरा करा दूँगा, ठीक है, तो आप लोगो बड़र लेंग जड़ोत नहीं है, कि कितने दिन में complete होगा, मैं हर दिन आपकी class कुँँगा, ठीक है, आपको हर दिन class uploaded मिल जाएंगी, देखें, मैं live तो नहीं ले पाऊंगा, live के लिए मेरा internet बहुत अच्छा नहीं है, तो मैं live इसलिए नहीं ले ले होंगा, उसमें आप लोग join हो जाएएगा, और कोई भी question पूछना चाहते हैं, तो उसमें पूछ ले जाएगा, ठीक है, चलिए, हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले, जो हमारा सबसे पहला chapter है, वो है real number, ठीक है, आप लोग NCRT में आपकी जो पहला chapter होगा, वो real number होगा, और English दोनों में कराने कोशिश करूँगा, real number, तो real number वास्तविक संख्या है, ठीक है, तो यह हम लोग पढ़ेंगे, आज real number क्या होता है, इसकी आपके किताब में बहुत ही detail में दिया गया है, लेकिन वो जो method दिया गया है, जो आपके किताब में बहुत ही लंबी चौड़ी थियोरी के रूप में लिखा है, उसको आपको समझ नहीं पा रहे होगे, तो मैं बहुत ही आसान भाषा में सखाऊंगा, आप लोग को real number क्या होते हैं, लेकिन real number जानने से पहले, आप लोग एक बार जान लीजिए, कि imaginary number क्या होते है देखें, real, real मतलब लिखा है, जो वाकिये real में संखाएं होती हैं, ठीक है, वो real number होते हैं, लेकिन मैं आपको एक बार छोटा सा एक चीज बताना चाहता हूँ, imaginary number, imaginary number क्या होते हैं, वैसे आपके course में हैं नहीं, लिखने पर अब लोग जान लिए, थोड़ा सबस, ठीक है, कालपनिक संखाएं, थीक है, तो यहां पे जो imaginary number है, उसको denote किया जाता है, i से, किसे denote किया जाता है, i से, i का अगर पूरा full form होता है, i उटा से, i का जो मान होता है, वो होता है, minus 1 root में होता है, ठीक है, यह इतना छोटा सा होता है, आपके किसी भी syllabus में हाई स्कूल में कहीं भी syllabus में I का इस्तमाल नहीं हुआ है इस चीज का I term का इस्तमाल नहीं हुआ है इसका मतलब आपके syllabus में कालपिनिक संख्या है या फिर मैं बोलू imaginary number नहीं है तो इसको हम लोग यहाँ पे आपके आप नहीं पढ़ेगी यह आपके आएगी इंटर में आएगी जब इंटर में आप लोग पहुचेंगे तो वहाँ पे आपको सिखाया जाएगा ठीक है patience बना के रखेगा ठीक है कुछ लोग बच्चे कह रहोंगे कि जो चीज नहीं पढ़ाने वाली है वो भी चीज आप पढ़ा रहे हो तो patience बना के रखेगा मैं आपको वही चीज पढ़ाऊंगा और पूरी पूरी वही चीज पढ़ाऊंगा जो आपकी book में है आपकी books में बाहर कती नहीं जाओंगा ठीक है चलिए आगे बात करते हैं आपको यह पता चल गया कि imaginary number क्या होते है देखे संख्याएं दो तरह की होती है संख्याएं दो तरह की होती है एक तो real number होती है और दूसरी होती है imaginary number एक तो वास्तिक संख्या होती हैं दूसरी होती हैं कालपनिक संख्या हैं जो बहने आपको बताईए हैं अभी तक हमारा पहला रियल नंबर से नहीं पड़ा है रियल नंबर क्या होता समझेगा आई को छोड़ करके जो मैंने अभी आई बताया है आई को छोड़ करके आप कुछ बच्च लेते हैं, हम तो Sur, 0 लेंगे, तो 0 भी क्या है? Real number है, कुछ बच्च बच्च बोलेंगे, और सर, हम तो 100 लेंगे, तो 100 भी क्या है? Real number है, एक बच्चा बोलता है, Sur, मैं तो minus में लूँगा, जी हाँ, minus में ले दीजे, minus में बोला की फार में पाच लाख लूँगा ठीक है कितना लूँगा पाच लाख लूँगा तो 5 लाख भी क्या है real number है एक बच्चे ने बोला रहा हम point मिलेना पसंन करेंगे तो point मिले लीजे point मिलिया उस बच्चे ने 0.03 थीक है तो यह क्या है ये भी real number है, इसके बाद एक बच्चे ने बोला कि हम सर्फ 5 बटे साथ लेंगे, ये कैसी संख्या है, ये भी real number है, मतलब कहने का मतलब ये है, कि I को छोड़ करके अब जितनी संख्या हैं देखते हुआ आज तक आपने जितनी भी संख्या हैं देखी हैं, वो सब की संख्या ह real number है, ठीक है, बस इतनी छोटी सी बात थी, लेकिन यहाँ पर मैं इतनी छोटी सी बात कहा है कि खतम नहीं करूंगा, इसका हम लोग classification करेंगे और बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है, बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा, आप चाहे तो हर एक चीज नोट कर सकते हैं, नोट करके आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम लोग इसका classification करते हैं, तो इसका classification करते हैं, तो दो चीज़े हमें मिलती हैं, ठीक है, एक होता है integer number, इंटीजर नमबर, ठीक है, हिंदी में कहते हैं, पुडांक संख्याएं, पुडांक, पुडांक संख्याएं, ठीक है, इसका एक classification होता है, दो भागु में तोड़ा जाता है, एक होता है integer number, और दूसरा होता है decimal number, कौन सा होता है, decimal number, देखें, जो भी आपकी बुक में लिखा है, मैं वही चीछ पढ़ा रहा हूँ, आप लोगों लग रहा होगा, ऐसा आपकी बुक में नहीं लिखा है, तो बुक में बच्चे आपकी सब वही लिखा है, और question भी इसी से बनेगे, मैं आपको बदा दे रहा हूँ, कि question इस स से बनने वाला है ठीक है बस बात ये है कि वो इस तरह से नहीं रिप्रेजंट किया गया आपकी बुक में जिस तरह से मैं रिप्रेजंट कर रहा हूं ठीक है तो यहाँ पर फ़स पढ़ाँगा बहुत अराम से आमस्का अबर्स खता मुझें हम सबसे पहले चलते हैं इंटीजर पर शिली ऑसने चलते है कि इसको बड़ा सिंप्लीफाइग ना मिले बहुत जरूरी अगर इसको simplify नहीं किया तो आप लोग पहले मैं decimal पढ़ाने लगया तो दिक्कत हो जाएगी थोड़ी सी, आप लोगों के लिए, यहाँ पे पुडांग संख्याएं क्या होती है, वो संख्या, अगर मैं यहाँ पे संख्या रेखा बना देता हूँ, यह number line एक होती है, number line बना संख्या होती है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और करते करते कहां तक infinite था, यह infinite जो है, वो बच्चो प्लस का infinite है, समझते हो, यह एदधन अनन्त है, अनन्त, infinite अनन्त, ठीक है, यह मैंने क्या बनाया है, संख्या रेखा, कुछ बच्चे यहाँ सोच रहोंगे, आपने क्य संख्या बना दिया, तो मैंने बुला है, कि संख्या रेखा बनाई है, मैंने इससे कहते हैं संख्या रेखा, ठीक है, इंग्लिश में बोलते है, नंबर लाइन, ठीक है, नंबर लाइन बोलते है, ठीक है, यह नंबर लिखे हुआ है, यह लिखे हुआ है, यह लिखे हुआ ह तक infinite टक प्लस के infinite टक जाती है जब जीरो के इस साइड में आते हैं तो यहां कौन से संख्या होते हैं minus 1 minus 2 minus 3 और करते करते कहां तक minus के infinite टक ठीक है समझें यार आप लोग को जितनी भी यहां संख्या है देख रहे हैं वो सब कि सब क्या है इंटीजर है या फिर बोले पूरांग संख्या पूरांग में बहुत फर्क होता है यहां पर जो word मैंने लिखा है सेम आव वर्ड वही उतारेंगे पहले आप लोग pen 1 रख दीजिए pen रख करके पहले समझ लीजिए उतारने का मौका मैं दूंगा उतार लीजिएगा इस्क्रीन शॉट लेकर या वीडियो वो पॉस करके आप देख सकते हैं ठीक है यहाँ पर एक बास समझे का जीरो तो कहा मनें बीच मिलिया है जीरो क्या किया है मनें बीच मिलिया है और जीरो कि जब इधर बढ़ते हैं जब संख्या रेखा में राइट हैंड साइट बढ़ते हैं तो संख्या हैं क्या हो जाती हैं पॉजिटिव संख्याएं हो जती है मतलब धनात्मक संख्याएं मैं इसको मिटा देता हूं यह जो संख्याएं होती है यह कहते है इसको धनात्मक संख्याएं यह पॉस्टिव नंबर पॉस्टिव नंबर कहते हैं ठीक है या फिर हिंदी में बोले धनात्मक संख्याएं धनात रिणात्मक संख्याएं, ठीक है, जब जीरो की जो इधर साइड की जितनी भी संख्याएं हैं, उनको क्या कहते हैं, उनको कहते हैं, निगेटिव आ रहा है ना सब में, निगेटिव नंबर कहते हैं, या रिणात्मक संख्याएं कहते हैं, रिणात्मक संख्याएं, इस तो बहुत ध्यान रखिएगा, आप चाहें तो इतना बना सकते हैं, फिर इसके बाद मैं आगे इसी में बढ़ता हूँ, इतना आप बना लीजिए, फिर मैं आगे इसी में भी बढ़ूँगा, चीक है, देखें, रियल नंबर के दो पार्ट होते हैं, एक होता है डेसिमल इंटीजर नंबर जो है, वो हम संख्या रेखा के रोप में इस तरह से दर्शा दिये, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, इंफाइन नाइट तक, प्लस के इंफाइन नाइट तक, और 0 से इधर आते हैं, तो माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3 करते, करते, माइनस के इंफाइन नाइट तक, य वो संख्या होती है, मैं आपको यहाँ फिर से बता रहा हो, पुरांग संख्या की अगरे definition बताना चाहेंगे, तो कैसे बताएंगे, पुरांग संख्या वो संख्या होती है, जो अपने आप में पूरी पूरी होती है, जैसे 0, 1, 2, 3, ठीक है, इसमें कहीं भी आपको यह दि ठीक है, मैं एक्जांपल और बता देता हूँ, अभी मैं पुरांग संख्या के बारे में चल ला हूँ, ठीक है, पुरांग संख्या के बारे में चल ला हूँ, नीचे आप लोग लिख लीजेगा, मैं पहले स्कॉर बता देता हूँ, जो हमारी positive संख्याएं हैं, जो हमारी positive नमबर है या धनात्मक संख्याएं हैं और धनात्मक संख्याएं कहां से स्टार्ट होती है या पॉजिटिव संख्या कहां से स्टार्ट होती है तो वन से स्टार्ट होती है कहां से स्टार्ट होती है वन से स्टार्ट होती है आप लोग लिख लीजेगा नीचे धनात्मक संख् पॉस्टिव नमबर जो है, वो कहां से शुरू होते हैं, 1 से शुरू होते हैं, कहां तक जाते हैं, प्लस के इंफाइनाइट तक, इसी तरह अगर मैं बात करूँ, निगेटिव नमबर कहां से स्टार्ट होते हैं, तो कोई ये नहीं बोलेगा कि निगेटिव नमबर माइनस इ संख्याएं होती है अच्छा मैं आपसे दुबारा बोशता हूं लेकर इनात्मक संख्याएं होती है इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी अगर मैं आपसे पूछूँ कि पूरान संख्याय क्या होती है तो आप बोलोगे कि minus infinite से लेकर के infinite तक मैंने क्या बोला integer number क्या होते है तो आप बोलोगे minus infinite से लेकर infinite तक वो सारी संख्याएं integer होती है, जो अपने आप में पूरी-पूरी होती है, जैसे मैं आपसे बोल दूँ, minus का 500 तो minus का 500 क्या integer है? जी हाँ है क्यों है? क्योंकि यहाँ बटे में कुछ लिखा नहीं हुआ है, upon में कुछ लिखा नहीं हुआ है, यह अपने आपने पूरी-पूरी संख्या है, यह अपने आपने पूरी-पूरी संख्या है, minus 500 कहीं यहाँ बीच में पलवा होगा, ठीक क्या मैं बोलू, 0 जो है 0 पूरांक संख्या है, जी हाँ जी रोगी पुढांग संख्या है क्योंकि हमें दिख रहा है क्या हम बता सकते हैं कि एक लाख जो है वो पुढांग संख्या है जी हाँ एक लाख पुढांग संख्या है क्योंकि यहां कहीं बीच में पड़ेगी इतनी बात आपको समझ में आ रही होगी I hope बहुत ही आराम से बहुत ही मज़े से पढ़ा रहा हूँ ठीक है आप लोगो इतना समझना पड़ेगा ठीक है इतना आप लोगों नोल कर लिया होगा तो यहां थोड़ा सा मैं मिटाना चाहूँगा मैं यहां पर थोड़ा सा मिटाना चाहूँगा ठीक है यहां पर बात समझेगा मैंने अभी आपको बोला था कि पॉस्टिव नंबर क्या होते हैं वो संख्यां जो एक से लेकर के इंफाइनाइट तक जाती हैं और जो पूरी-पूरी होंगी यहां सब पूरी-पूरी के बात ह सब पूरी संख्यां के बात हो रही है अ सब पूरी-पूरी संख्यां के क्या होते ह्याएं जिस्टिव नंबर को ही nya क्या कहते हैं नेचुरल नंबर भी कहते हैं आपसे question ये आ सकता है आएगा नहीं वैसे question गित्रू जब आएगा तो मैं आपको बता दूगा natural number क्या होते हैं जो positive number होंगे वही हमारे natural number होंगे मतलब हम ये भी कह सकते हैं क्या कह सकते हैं कह सकते हैं कि one से लेकर के कहा तक plus k infinite night तक जो भी संख्याएं होती है वो हमारी क्या होती है natural number होती है natural number को हिंदी में बोलते है प्राकरतिक संख्याएं ठीक है natural number को क्या बोलते है प्राकरतिक संख्याएं बोलते है रडात्मक संख्याओं में कुछ नहीं होता रडात्मक संख्याएं ही होती है बीचे लिख लिख लिखेगा, whole number क्या होते हैं, अगर हम लोग natural number में, natural number में 0 को भी शामिल कर लें, natural number, मतलब 0 ले ले और natural number ले ले, ठीक है, whole number वो कहते हैं, पूर संख्या हैं, यहाँ पर देखेगा, मैंने दो चीजे बोली हैं, एक पूरांक है, और यहाँ पर पूर है, यहाँ integer number है, यहाँ whole number है, whole number क्या होते हैं, whole number वो होते हैं, आगर हम लोग natural number में, natural number कहां से start होते हैं, आगर हम लोग natural number में 0 भी ले ले, यह 0 को भी शामिल कर लिया, यह क्या हो जाते हैं, whole number हो जाते हैं, हम यह कह सकते हैं, whole number कहां से start होते हैं, whole number start होते हैं 0 से, और प्लस के infinite तक, इतनी बात आप आप लोगो समझु में आगई होगी, अगर हम लोग natural number कहां से start होते हैं, अगर हम लोग natural number में 0 भी ले ले, जिरो को add कर ले, तो ये क्या हो जाता है, ये whole number बन जाता है, ये पूर क्याएं बन जाती है इतनी बात आप लोगों को पल्ले पड़ा रही होगी बहुत ही आसान मैंने बताया आप लोगो ठीक है इसको अधर नोट करना चाहिए तर नोट कर लेजिए वीडियो को पॉस्ट करके मैं मिटाता हूँ अगर आप लोगों को नहीं समझे में आ रहा है तो एक बार फिर से आप मेरी वीडियो को रिवाइन करके देख सकते हैं यूटूब में रिवाइन करने का उप्शन होता है आप लोग रिवाइन करके देख सकते हैं हम लोग कोशन्स पे भी आएंगे पर कोशन्स से पहले मैं आप लोगो theory पढ़ा देता हूँ, नहीं तो क्या होगा ना, देखे, question से पहले, question बहुत आसानी से हो जाएगी आपके, question में आपको कुछे दिक्तत नहीं होगी, अगर आप लोग यह समझ लोगे, base बस मुश्किल होता है, base आप लोग ने समझ लिया, तो आप लोग आगे के स सवाल कर लोगे, यह हम लोग आगे चलते हैं, दशमलों संख्याएं हम से पूछी गई हैं, तो दशमलों संख्याएं क्या होती हैं समझेगा, दशमलों संख्याएं वे संख्याएं होती हैं, जो दशमलों में होती हैं, अब दशमलों को भी हम लोग यहाँ पे example में लिख द 0.727272 करते-करते infinite तक ठीक है यह जितनी भी संख्याएं लिखी है देखिए points में है जी हाँ points में है क्या यह दशमलाव संख्याएं है जी हाँ दिख रहा है ना आपको 0.3 मला point के बाद कुछ ना कुछ संख्या होनी चाहिए 0 नहीं होना चाहिए आप 1.0 कोई आपसे यह कह द integer होती है पुडांक होती है तो यह 1 यहाँ पे दशमलो नहीं हो सकती है यह संख्याएं दशमलो नहीं हो सकती ठीक है अगर आपसे इसी तरह कोई कह दे कि क्या यह बताईए 2 upon 7 2 upon 7 है क्या यह क्या गयता है decimal नंबर है जी हाँ decimal नंबर है अगर आप साथ को दो से डिवाइट करके देखिए तो यहां जाएगा नहीं point लगाएंगे 0 लगाएंगे 7 दूनी 14 हो जाएगा यहां 6 बचेगा ठीक है मलब कुछ ना कुछ point इसका answer point to something आता रहेगा तो point के बाद मैंने क्या बोला है कोई ना कोई संख्या होनी चाहिए point के बाद कोई ना कोई संख्या होनी च ठीक है यह example थे अब मैं इसका भी classification करता हूँ इसका भी classification करता हूँ थोड़ा सा आराम से मैं बताऊंगा ठीक है आप लोग को burden नहीं मैसूस होगा दशमलों संख्याओं को दो तरह से बाटा गया है दो तरह से बाटा गया है एक तो जिसमें होता है repetition होता है repetition होता है ठीक है यह repetition decimal number वो सकते हैं और इसमें होता है non repetition non repetition या पुन्रा रत्ति नहीं होती है और यहाँ पे क्या होता है पुन्रा रत्ति होती है दिख लिजेगा पुन्रा रत्ति होती है ठीक है यहाँ पे decimal number दो तरीके से होते हैं एक तो होता है repetition होता है और दूसरा होता है non repetition repetition नहीं होता है ठीक है अब जिसमें पुन्रा रत्ति होती है समझेगा अच्छा एक मैं बात बताते तहूं जिसमें भी पुन्रा रत्ति होती है यह repetition होता है उसको एक और चीच कहते हैं क्या कहते हैं उसको कहते हैं rational number र-a-t-i-o-n-a-l इसको और करके लिखे जिए गा rational number या परिमे संख्या है इसको एक और नाम कहते हैं परिमे संख्या बोलते हैं जिसमें non repetition होता है जिसमें non repetition होता है उसको कहते हैं irrational number irrational number कहते है ठीक है आप परिमे संख्या है आप परिमे संख्या है अच्छे एक बात है जितने ही बच्चे अगर ssc की students देखना चाहते हैं इस lecture को तो वो देख सकते हैं ssc के लिए बहुत ज़्यादा important है यह lecture ठीक है मैं वैसे तो class 10th के ncrt ही cover कर रहा हूं लेकिन अगर कोई लोग ssc की बच्चे देखना चाहते हैं तो वो बिलकुल देख सकते हैं competitive ज़्यादा बीडियो तैयारी कर रहे है वो देखना चाहें तो देख सकते हैं यहाँ पर बात यह है कि यह rational number है और irrational number है कैस से पता चलता है कि कौन सा irrational है कौन सा rational है यहाँ पर मैंने बोला पुन्रा विरत्ती होती है तो जड़ा एक्जाम्पल के थ्रू देखते हैं अगर मैं 0.33333 करते-करते infinite तक लिख देता हूं तो यह क्या है infinite तक लिख देता हूं तो यहाँ पर चीज हमें देखने को मिल ली ह यहाँ पर हमें यह चीज देखने को मिल ली है कि Right के बाद 333333 करते-करते कहा तो जा रहा है infinite है मतलब किसकी पुर्णा व्रत्ती हो रही है यहाँ पर 3 की पुर्णा व्रत्ती हो रही है मतलब 3 जो है बार-बार रिपीट कर रहा है यहां पर कौण सा वर्ड रिपीट कर रहा है, कौँसा अंग रिपीट, डिजिट रिपीट कर रही है, तो यह पर थ्री रिपीट कर रहा है, तो थ्री की पुन्रा रत्ती हो रही है, या थ्री रिपीटिशन हो रहा है, तो इससे कहते हैं परिमे संख्या, परिमे संख्या कैसे कहते हैं, परिमे स वे संख्याएं होती हैं, जिनको हम लोग बटे के रूप में लिख सकते हैं, अपॉन बी के रूप में लिख सकते हैं, इर्रेशनल लंबर क्या होता है, इर्रेशनल लंबर वो होता है, जिनको हम अपॉन बी के रूप में नहीं लिख सकते हैं, इतनी सी बात यहाँ पे आपको repeat कर रही है, point 3 का bar का मतलब, bar जो होता है उपर जो एकर हमने लिखा है, ऐसे करके line लिखी है, इसका मतलब होता है bar, और ये bar का मतलब होता है, यही संख्या bar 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 क्या हो रही है, repeat हो रही है, मतलब point 3 बार बार repeat होगा, 3 3 3 3 3 3, ठीक, समझे एकनी बार, अगर दूसरा example में लेता हूँ, मैंने लिया 5.79797979 infinite, करते करते infinite, तो बताएं, ये संख्या क्या repetition है, repetition में आती है, जी हाँ आती है, अगर आप लोग देखोगे, तो यहाँ क्या देखने को मिलना है, कि जो 7,9 है, वो बार-बार-बार repeat कर रहा है, और कब तक repeat कर रहा है, infinite terms तक repeat करेगा हमेशा, ध्यान दीजीगा, जो भी यहाँ तक repetition है, ठीक, वो infinite terms तक repeat करेगा, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, 5 तो ऐसे ही लिख दिया, 5 पॉइंट लगा दिया, अब यहाँ repeat क्या कर रहा है, repeat 7,9 कर रहा है, तो 7,9 का पूरा बार हो गया, 7,9 के उपर पूरा बार लगाया है, इसका मतलब क्या हुआ, कि 7,9, 7,9, 7,9, 7,9, 7,9, 7,9, आगे तक repeat कर रहा है, ठीक, आगे अगर हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे आपको मैं बदा देता हूँ, 22 बटे 7, एक होती है संख्या, 22 बटे 7, क्या यह repeatational है, मेरे को बताएगा, क्या यह repeat करती है, क्या यह repeat करती है, जरा इसको solve करिए, 7 को divide करिए, 22 से जानते आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा 3.1428, ऐसे ही आएगा something, 2857, 2857, फिर आजाएगा 142857, और करते करते कहां तक, infinite 9 तक, यहाँ पे मैंने आपसे क्या बोला है, मैंने आपसे बोला है, कि repeat करनी चाहिए, तो देखें, यह चीज जो है न, यह चीज रिपीट कर रही है, बार-बार रिपीट कर रही है, wise upon 7, का मान जो है, वो यह आएगा, 3.142857, 142857, अब उसको solve करिएगा, यही आएगा, तो बार-बार क्या चीज रिपीट कर रही है, 142857, जो चीज बार-बार रिपीट कर रही है, उसको हम लोग क्या कह सकते हैं, रिपीटिशनल लंबर कहेंगे, या फिर परिमेश संख्या भी बोलेंगे, अगर इसको मैं solve करना चाहूं, अब अगर छोटे में लिखना चाहूं, तो कैसे लिखूंगा, 3.142857, तो इसी के उपर मैंने बार लगा है, 3 के उपर बार नहीं लगा है मैंने, यहाँ पर मैंने 7.9 के उपर बार लगा है, क्योंकि 7.9 बार-बार रिपीट कर रही है, समझ गया हैं इतनी बात, चलिए, एक और एक्जामपल में लेता हूं, मैंने लिखा 5.579999 करते करते, इन-फाइन एक पर, आप यहाँ पर कौन संख्षर रिपीट कर रही है, आप बोलोगे 7.9 बिपीट कर रही, 7.9 नहीं रिपीट कर रही, सिर्फ जो 9 है, यहाँ भी देखेगा, सिर्फ जो 9 है, वही रिपीट कर रही है, ठीक है तो उसको हम लोग लिख सकते हैं 5.79 और 9 ही repeat कर रही तो 9 के ही उपर केवल बार लगेगा बार किसके उपर लगेगा बार सिर्फ 9 के उपर लगेगा क्योंकि 9 ही repeat कर रही है ठीक है या फिर हम लोग बोल जाकते हैं rational number पर इमेज संख है ठीक है यह आपके सामने example है आप लोग नोट करना चाहते हैं तो नोट कर देजिए ठीक है जिन लोगों को नहीं समझे मैं मैं एक बार फिर से बता देता हूँ real number में मैंने दो चीजे बताई थी दो पार्ट होते हैं हमारे real number की एक होता है decimal number और दूसरा होता है integer number integer number वो number होते हैं जो अपने आप में पूरे होते हैं बते में कुछ नहीं होता नहीं point में कुछ होता है जैसे 1 2 3 4 0 minus 1 minus 2 minus 100 minus 500 minus 5000 minus 5 lakh minus 5 करोण ठीक है 5 करोण हो जाएका plus का तो दोनों आगे पीछे दोनों जाएंगे ठीक है देशेमलव शंख्याको कि देक्ष नमबर बंगे जो रिपिटिशनल नमबर होते हैं उसमें क्या होता है कि जो संख्यार repeat कर रहे हैं कि decimal पहली बात तो decimal में होनी चाहिए मलब तशामलों में होनी चाहिए और दूसरी बार repeat करने चाहिए तो जो संख्यार repeat कर रहे होगी वो repetition में आ जाएगी अभी तक मैंने non repetition का नहीं बता है यहाँ पे irrational number की मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो example मैं देता हूँ आपको root 2 root 2 जो है वो irrational number है जिस संख्या का root नहीं निकल सकता है या cube root या 4 root कोई भी root हो ठीक है वो अगर नहीं निकल सकता है एक पूरी पूरी संख्या में जैसे मैं आपको उना देता हूँ root 25 root 25 को खोलोगे तो क्या आएगा भाई root 25 का 5 आजाएगा 5 आजाएगा तो 5 क्या है 5 दशमलो संख्या नहीं हो सकती 5 जो है दशमलो संख्या नहीं हो सकती 5 क्या है इंटीजर है हमारी तो इसमें आएगा ही नहीं लेकिन root 2, root 2 का मान कितना होता है 1.41 something होता जाता है, तो ये हमारी एक दशमलों में आ रही हैं, तो दशमलों में या तो ये होगी, या तो ये होगी, अब ये हो नहीं सकती, क्यों नहीं हो सकती पताता हूं, root 2 का जा मान होता है, वो आता है 1.4179625987149763, 3 ऐसे करते करते हैं infinite तक जाता है यहाँ पर समझेगा यहाँ पर मैंने क्या बोला root 2 का जो मान है 1.41 देखे कोई भी number यहाँ पर repeat नहीं कर रहा है आप बोलोगे यहाँ 7 आ गया यहाँ यहाँ 7 आ गया लेकिन और कोई number repeat नहीं कर रहा है कोई भी number एक time के बाद कुछ number repeat करने चाहिए यहाँ repetition नहीं हो रहा है इसलिए मैंने बोला है non repetition है और non repetition जो होती है वो अपने आप में क्या होती है आप परिमे संख्या होती है मतलब उसको A upon B की form में नहीं लिख सकते अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर हम लिख सकते हैं कैसे लिख सकते हैं इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं root 2 upon 1 लिख सकते हैं इसी संख्या को हम लोग कैसे लिख सकते हैं root 2 upon 1 नहीं लिख सकते root 2 upon 1 क्यों नहीं लिख सकते इसका reason है अगर लोगो reason जालना चाहते हो पढ़ना चाहते हो तो थोड़ा समय बता देता हूँ वैसे तो कोई दिक्कत नहीं आद हो कि यहीं तक काम का था root 2 आपकी क्या है non repetition है या irrational number है ठीक है मैंसे मैं बता देता हूँ देखी क्या है यह अगर root 2 upon 1 लिख देंगे तो यहाँ अगर root 2 कमान कितना हो जाएगा 1.41796259 करते करते infinite तक जाएगा ठीक है upon 1 अगर यहाँ पर decimal हटाएंगे यह जो decimal लगा हुआ इसको हटा देते हैं तो यहाँ पर infinite जिरो लगते जाएगे इनफाइनाइट जिरो लगते जाएगे तो यह संख्या एक तरह से इनफाइनाइट upon इनफाइनाइट बन जा रही है यह संख्या कैसी बन जा रही है इनफाइनाइट upon इनफाइनाइट बन जा रही है जिसका mathematics में कोई solution नहीं है और यह होती है, हमारी जो संख्या होती है, ऐसी संख्या को कहते हैं हम लोग indeterminate form होती है हमारी, ठीक है, तो यह आप लोग इसके बारे मत पढ़िए, बस यह समझे का root 2 जो number होता है, वो हमारा कैसा होता है, irrational number होता है, यह non repetition होता है इसी तरह आपको मैं और example बता देता हूँ, root 3, root 5, इन सबका कोई मान नहीं निकल सकता है, 1.73 something होता जाता है, और infinite है इसका भी मान 2.something होता जाता है, और infinite है, ठीक है, root 7, और इसमें एक बहुत बड़ा example आता है पाई का, पाई का मान आता है, 3.14, ठीक है, और यहाँ पे 2, 8, 59, 5, 3, 5, ऐसे करते चलता जाता है कोई संख्या repeat नहीं को रहती है, आप को जो अच्छे यहाँ बोलेंगे, सर्फ पाई को तु 22 बटा 7 कहते हैं पाई को 22 बटा 7 कहते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे 22 बटा 7 का example लिखाया दा, चीक है 22 बटा जो 7 है, वो एक repetition number है, लेकिन यहाँ पे हम पाई का मान 22 बटा 7 नहीं होता बच्छे एक बाप ध्यान अखेगा, पाई का मान 22 बटे 7 नहीं होता, exact नहीं होता, उसके बराबर होता है पाई का मान कहीं न कहीं, देखे 3.14 इसमें भी आता है, और 3.14 इसमें भी आता है यहाँ पे यह 4 डिजित तो मैच कर लेती है, बागी की डिजित मैच नहीं करती तो इसी वज़े से जो पाई का मान है, वो नियर अबाउट, नियर अबाउट 3.14 लेते हैं, ठीक है, इतना लेते हैं लेकिन यह पाई 22 बटा 7 नहीं होता है, वाई क्या होता है, एक irrational नंबर है, ठीक है, तो यहाँ पे इतनी सी बात थी है, रियल नंबर के बारे में इतनी सी बात थी, और इसके बारे में और कुछ खास नहीं है जितनी मेरे थियोरी परहानी थी, वो मैंने परहा दी है, अब हम लोग चलते हैं अपनी exercise पे, ठीक है, अब हम लोग चलते हैं अपनी exercise पे, अगर आप लोगों ने यहां तक परहा है और इसको समझ लिया है, तो आप exercise में कोई दिक्कत नहीं होगी आप लोगों को, ठीक है, exercise म मैं आप लोग के जो Euclid theorem है, उसको हटा दिया गया है, Euclid form को हटा दिया गया है, लेकिन मैं फिर भी आप लोग को एक बार बता देना चाहूंगा, Exercise, Size 1.1, बच्चे, मैं आपको बता रहा हूँ, तो हर दिन में एक घंटे के करीब करीब क्लास दूँगा, और आपका कोर्स एक महिने के अंदर खतम हो जाएगा, आज ना कर बात कुँँग, 21 जुलाई है, और आपका 21 अगस्त, या अगस्त की आखरी तारिक तक, 30 अगस्त तक, आपका जो पूरा का पूरा कोर्स है, वो मैं कंप्रीट करा दूँगा, ठीक है अपनी तरफ से, और ऐसा नहीं हो का सिर्फ कंप्रीट करा दूँगा, पढ़ा पढ़ा के समझा, समझा के क्लियर कराओंगा, ठीक है, यहाँ पे exercise 1.1 है, यहाँ पे आपकी यूक्लीड, कोई गलती हो जाए, ठीक है, क्या कहते है, मुझे कोई गलती हो सकती, बिल्कुर हो सकती है, क्योंकि मैं यहाँ पे, कैमरे में पढ़ा रहा हूँ, और कैमरे में कुछ ना कुछ गलती हो सकती है, जो समझ मिना है मुझे, आगर आप लोग को गलती होती तो आप लोग को comment section में मुझे बता सकते हैं, ठीक है, चलिए, यहाँ पे Euclid है, और Hindi में भी Euclid बोलते हैं, Euclid, ठीक है, इससे पहले मैं आप लोग को Euclid पढ़ाने से पहले, मैं आप लोग को थोड़ा सा base बता देता हूँ, Euclid का, ठीक है, वैसे तो आपके यह course में reduce कर दिया गया है, जो 70% आपका course है, उसमें आप Euclid जो form है, वो नहीं है, लेकिन मैं फिर भी बताना चाहूंगा, क्योंकि HCF और LCM आप लोग को निकालना आना चाहिए, HCF और LCM, यहाँ पिंक HCF निकालने को बोल जाता है, तो HCF पर जो full form होता है, उसे कहते हैं, highest common factor, highest common factor, ठीक है, हिंदी में कहते हैं, महत्तम समापोर्टक, हिंदी में कहते हैं, महत्तम